एक बार बहुत ठंड के दिन एक छोटा लड़का एक जूते की दुकान के बाहर नंगे पांव खड़ा था। वह ठंड से कांप रहा था और जूतों को खिड़की के बाहर से देख रहा था। कुछ मिनटों बाद उस दुकान से एक धनी महिला निकली। औरत ने उस छोटे लड़के को देखा। वह उसके पास गई और बोली, बच्चे, तुम उस खिड़की में इतनी गंभीरता से क्या देख रहे हो? छोटे लड़के ने जवाब दिया, मेरे पास कोई जूता नहीं है, इसीलिए मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ कि मुझे एक जोड़ी जूता दे। यह सुनकर वह महिला उस लड़के को दुकान के अंदर ले गई और दुकानदार से पूछा, क्या उसे एक कटोरा पानी मिल सकता है? दुकानदार कुछ ही मिनटों में कटोरा भर के पानी लेकर आया। फिर वह उस छोटे लड़के को दुकान के पीछे लेकर गई। उस औरत ने छोटे लड़के का हाथ पैर साफ किया और सुखाया। फिर उन्होंने जूते की दुकान के अंदर आया और दुकानदार से उस छोटे लड़के के लिए जूता लाने के लिए कहा। उस औरत ने एक जोड़ी जूता खरीदकर उस बच्चे को दिया और उसके सर पर हाथ लहराते हुए कहा, बच्चे, क्या तुम अब खुशी महसूस करते हो? जैसे ही वह औरत जा रही थी, छोटे बच्चे ने उसका हाथ पकड़ लिया। आंखों में आंसू भरकर उस औरत से पूछा, क्या तुम भगवान की पत्नी हो? शिक्षा, जब कोई किसी संकट में पड़ती है तो भगवान उसे सहायता करने के लिए किसी न किसी को जरूर भेजती है।